Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि चिन्मय ने लगाया सच्चाई का पता कि आखिर किसने रची है सभी के खिलाफ इतनी बड़ी साजिश। तो वहीं चिन्मय ने किया असली गुनहगार का पर्दाफाश। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी के मामले को हवा देने के लिए किसी ने न्यूज़पेपर में सभी के नाम से एक आर्टिकल छाप दिया है, जहाँ भोसले परिवार के खिलाफ काफ़ी सारी गलत गलत बातें लिखी गई हैं। तो वहीं जानबूझ के सभी के खिलाफ ये बड़ी साजिश रची गई है ताकि वो फंस सके और ईशान की नज़रों में गिर सके। जहां चिन्मय अपने पूरे परिवार के सामने जब सभी के दिए गए इंटरव्यू को पढ़ता है तो घर वालों के साथ साथ वो खुद भी हैरान हो जाता है ये सोचकर कि सभी इतनी समझदार और सुलझी हुई लड़की है, वो ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां चिन्मय को ये बात अच्छे से समझ आ जाएगी कि ये काम पक्का सभी का तो नहीं है, कोई और ही है जो मौके का फ़ायदा उठा रहा है सभी को बदनाम करने की। तो वहीं चिन्मय को शक हो जाता है और वो बड़ा फैसला कर लेता है कि वो सच्चाई का पता ज़रूर लगा के रहेगा। जहां ईशान के साथ साथ पूरा भोसले परिवार सभी को गलत समझने लगता है, क्योंकि रीवा ने आग में घी डालने वाला काम किया है। उसने सबके सामने ये साफ साफ कह दिया है कि ये काम हंड्रेड परसेंट सभी का ही है, क्योंकि उसके दिल में अब बदला लेने की भावना जो है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सभी खुद अपने आर्टिकल को पढ़ के हैरान हो जाती है, क्योंकि उसने ऐसा कोई भी गलत बयान मीडिया वाले को नहीं दिया था। तो वहीं दूसरी तरफ चिन्मय सभी का इस मुश्किल वक्त में उसका साथ निभाने आ जाता है, क्योंकि चिन्मय का दिल साफ है और वो सभी को अपनी छोटी बहन मानता है, चाहे कम समय के लिए ही सही, जितना भी वो सभी के साथ रहा है इतना तो उसे समझ आ गया है कि सभी कैसी है और वो क्या कर सकती है। तो वहीं दोस्तों, आखिर कौन है इस बड़ी साजिश के पीछे? कौन चाहता है कि सभी और ईशान गलतफहमी का शिकार हो जाएं और एक दूसरे से हमेशा हमेशा के लिए अलग और दूर हो जाएं? क्या वो राव साहेब है या अक्का साहेब या रीवा की माँ स्वाति या फिर खुद रीवा? तो दोस्तों, आखिर कैसे कर पाएगा चिन्मय असली विलन को Expose, ये जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।